सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे NEET PHYSICS के जो PYQs हैं उनका वीडियो अपलोड कर रहे थे, उनका सोल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे थे, कर रहे हैं, थे नहीं, ठीक है। उसके तहत हम बात कर रहे हैं Units and Measurement की। अगला क्वेश्चन बेसिक खिदमत है आपके सामने, देखिए और एंजॉय करिए NEET PHYSICS PYQs topic Units and Measurement. ये क्वेश्चन PMT 1996 का है। जब तक हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं तब तक आप दीदारे क्वेश्चन करिए, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following will have the dimensions of time. यहां पर कुछ क्वांटिटी लिखी हुई है, L into C, R upon L, L upon R, C upon L. इनके बारे में आप जानते हैं। एल इंडक्टर होता है, इंडक्टेंस होता है, सी कैपेसिटर होता है, का कैपेसिटेंस होता है, आर रजिस्टर होता है। तो इनकी सबकी डायमेंशन आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता तो मैं अभी बताऊंगा। इनकी डायमेंशन निकालनी है और कह रहे हैं कि इनमें से किसकी डायमेंशन time के बराबर होती है, ठीक है। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। देखो पहले आपसे कहा, ऐसा कर लेते हैं, एल, सी और आर को थोड़ा सा कंपाइल करते हैं, मतलब निकालते हैं होता क्या है। देखो एल निकालने का फॉर्मूला तो कई जगह है, लेकिन एल को दूसरी तरीके से दिमाग लगाएंगे। देखो आप जानते हैं, आपने अल्टरनेटिव करंट पढ़ा होगा, एक्स एल बराबर ओमेगा एल होता है। तो जहां पर एल है वहां मैं लिख दूंगा एक्स एल अपान ओमेगा। फायदा क्या होगा, एक्स एल चूंकि ये इंडक्टिव रिएक्टेंस है तो इसकी जो डायमेंशन ओम होगी, कोई दिक्कत नहीं, इसलिए हम कर रहे हैं। और X C is equal to होता है ओमेगा सी, तो जहां सी है वहां एक्स सी अपान ओमेगा लिखेंगे। एक मिनट, सॉरी गलत लिख गए, वन अपान ओमेगा सी होता है। एक्स सी जो है जानबूझ के लिख रहे हैं हमेशा। अब आप कहेंगे भाई सी निकालने के लिए क्यू बराबर सी वी होता है, वहां से निकालो, कोई दिक्कत नहीं। एल निकालने के लिए आप कोई और फॉर्मूला ढूंढ लीजिए, ठीक है, जहां पे एल की डेफिनेशन बताई गई सेल्फ इंडक्शन की, तो हम जानबूझ के यहां से लगा रहे हैं। तो X C is equal to one upon omega C. आप कहेंगे आप यहां से क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि आर यहां पर इंट्रोड्यूस किया गया रेजिस्टेंस, तो हम जानबूझ के रेजिस्टेंस के टर्म में इसको लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहां से सी को इधर ले आओ, तो सी की वैल्यू आएगी one upon omega into X C, ठीक। आर आप जानते हैं उसकी ओम होती है। अब पहला पार्ट आपसे ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि आपका एल इंटू सी है, इसकी डायमेंशन क्या होगी। देखिए अगर हम बताएं कि एल को लिख दें हम एक्स एल अपान ओमेगा, ध्यान समझिएगा, और सी को लिख दें one upon omega into X C. तो एक्स, मैं पहले यूनिट की बात कर लेता हूं, ठीक, बाद में डायमेंशन की बात करेंगे। जो एक्सएल है उसकी जो डायमेंशन होगी वो ओम होगी, है, और ओमेगा की क्या होती है, अभी ओमेगा नहीं लिख रहे हैं, ओमेगा ओमेगा दो बार है तो ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, और ये एक्स सी की फिर ओमेगा हो जाएगी, ये ओमेगा कट गया, ये ओम वाला ओमेगा है, कंफ्यूज ना होइए, ओम का जो इंडिकेशन होता है वो ओमेगा है, ठीक है। अब ओमेगा स्क्वायर तो time होता नहीं, इसका अगर हम ध्यान से देखें तो अगर हम ऐसे करें two pi F T, two pi F का होल स्क्वायर, तो फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर है ना, और फ्रीक्वेंसी का यूनिट क्या होता है, metre inverse, sorry time inverse, second inverse. तो सेकंड इनवर्स की पावर टू हो जाएगा तो सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। अगर हम डायमेंशन की बात करें या यूनिट की बात करें तो ये सेकंड इनवर्स होता है, उसका होल स्क्वायर है, तो ऊपर जाएगा तो सेकंड स्क्वायर हो जाएगा ना। तो यानी ये वाला जो पार्ट है वो तो टाइम की यूनिट दे नहीं रहा है, काम खत्म। ठीक, आप सी को कहीं से भी ढूंढ लाइए, क्यू बराबर सी वी से भी ला सकते हैं, मतलब हम ऐसा नहीं करें इसी रूल से आप लगाओ, क्योंकि रेजिस्टेंस आया था इसलिए हमने उसी के खानदान से इसको उठाया। ठीक है, दूसरा कह रहे हैं कि आपसे भाई आर अपान एल के बारे में बात कर लेते हैं। तो आर अपान एल के बारे में बात करोगे तो आर तो ऐसा लिखा रहने दो, एल को लिखेंगे एक्स एल और अपान ओमेगा। तो देखो आर की यूनिट ओम और ओमेगा लिखा रहने दो, और एक्स एल की यूनिट ओम, ओम ओम कट गया, और ओमेगा होता है टू पाई एफ। तो अगर हम यूनिट की बात करें तो टू पाई तो कांस्टेंट है, एफ फ्रीक्वेंसी है, तो इसकी यूनिट जो आएगी वो सेकंड इनवर्स होगी। तो ये फिलहाल टाइम की यूनिट तो है नहीं, तो ये भी बात खत्म। ठीक, देखो आपको तीनों पार्ट में अगर पहले से मालूम है तो आप बार बार चेक मत करिएगा, ये तो अब नहीं मालूम तब चेक कर रहे हैं ना। अच्छा, तीसरा पार्ट लेते हैं। तीसरा पार्ट क्या है, L upon R, L upon R, L की वैल्यू क्या है, एक्स एल अपान ओमेगा, और आर की वैल्यू are लिखा रहने दो। अगर यूनिट की बात करें तो एक्स एल आपका हो जाएगा ओम, ओमेगा को फिलहाल टू पाई एफ लिख लेते हैं, इसका ओम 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 कट गया। अगर यूनिट की बात करें तो देखो टू पाई तो कांस्टेंट है, फ्रीक्वेंसी की सेकंड इनवर्स होती है, सेकंड इनवर्स, और सेकंड इनवर्स ऊपर जाएगा तो सेकंड हो जाएगा, और सेकंड किसकी यूनिट होती है, टाइम की। तो भैया यही वाला पार्ट सही है, एल अपान आर जो है वो सेकंड के बराबर है। ठीक है, तीस चौथा आप चेक करने की जरूरत नहीं है, चाहो तो सी अपान एल रख के देख लो, लेकिन कोई जरूरत नहीं है। लेकिन हमने कहा ना जब कोई ऑप्शन आपको मिल जाए तो अगर ये आप कंफर्म है कि this is the correct, you have not done any mistake in solving this question, then you can put that option, otherwise once you check fourth also. ठीक, तो this was, this was the question in PMT 1996। Okay.